बहुत सारा वीडियो मैंने बनाया engineering के ऊपर, कौन सा डिपार्टमेंट कैसा है, कैसा प्रेशर है, ये सब बनाया। लेकिन ये वीडियो थोड़ा डिफरेंट होगा क्योंकि इस वीडियो में मैं बात करूँगा कि engineering कितना डिफ़िकल्ट है। ये एक बहुत ही लेम क्वेश्चन तुम बोल सकते हो क्योंकि लेकिन फिर भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुछ लोग बोलते हैं कि मैं मैं engineering करूँ क्या नहीं करूँ, ये कन्फ्यूजन है। तो इन सब स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो है कि कितना पढ़ना होता है engineering में। बहुत सारे लोग बहुत सारे डिफरेंट मिथ फैलाता है कि ऐसा होता है वैसा होता है। इस वीडियो में मैं एकदम ऑनेस्ट ओपिनियन दूँगा। मैं खुद एक थर्ड ईयर का पावर engineering का स्टूडेंट हूँ जादवपुर यूनिवर्सिटी का, और थर्ड ईयर ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला है मेरा। तो मेरा फर्स्ट सेमेस्टर से अभी तक पूरा ऑफलाइन एग्ज़ाम्स हुआ है। फर्स्ट का एक महीने मेरा ऑनलाइन क्लासेस था, एक महीने ऑनलाइन क्लासेस था, उसके बाद पूरा ऑफलाइन था। एग्ज़ाम भी हर सेमेस्टर मैंने ऑफलाइन दिया है और हर सेमेस्टर में अभी तक हर सेमेस्टर में मैं हर सेमेस्टर में ईच सब्जेक्ट मैंने पास किया है। तो मैं एक आइडिया देता हूँ, ऑनेस्ट ओपिनियन होगा पूरा। तो first of all first year का जो करिकुलम है, स्पेशली वेस्ट बंगाल का जो कॉलेजेस है, जैसे कि J U, C U, K G C, J E C, जितना भी कॉलेजेस है उसमें फर्स्ट ईयर का करिकुलम ऑलमोस्ट सिमिलर होता है। सब्जेक्ट्स थोड़ा बहुत उन्नीस बीस हो सकता है, लेकिन करिकुलम ऑलमोस्ट सिमिलर होता है। मोस्टली चीज़ तुम इलेवन ट्वेल्व में जो पढ़े हो वो फिर से रिपीट होता है, कुछ चीज़ न्यू भी आता है। फॉर एग्जांपल engineering mechanics है, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स में थोड़ा एक्स्ट्रा चीज़ है, बेसिक इलेक्ट्रिकल में थोड़ा एक्स्ट्रा चीज़ है, तो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा है। लेकिन इसका डिफिकल्टी, फर्स्ट ईयर का जो डिफिकल्टी है, ऑलमोस्ट तुम बोल सकते हो कि इलेवन ट्वेल्व का जो बोर्ड एग्जाम का डिफिकल्टी था ऑलमोस्ट सिमिलर है। तुम बोल सकते हो थोड़ा थोड़ा ज़्यादा डिफिकल्ट तुम बोल सकते हो देन इलेवन ट्वेल्व में। मैं खुद का एक्सपीरियंस बोलता बोल रहा हूँ, कोई दूसरा स्टूडेंट का कोई दूसरा ओपिनियन में हो सकता है, कुछ लोग का बहुत ईजी लग सकता है, कुछ लोग का बहुत डिफिकल्ट लग सकता है, लेकिन मेरा पर्सनल ओपिनियन है, फिर से बोल रहा हूँ, ओके। तो फर्स्ट ईयर का करिकुलम इलेवन ट्वेल्व का करिकुलम से थोड़ा ज़्यादा डिफिकल्ट तुम्हें लगेगा। कितना दिन पढ़ने में इनफ है, ये भी एक लेम क्वेश्चन है, मैं खुद का पर्सपेक्टिव बोल रहा हूँ। अगर तुम एग्जाम से थ्री डेज पढ़ोगे फर्स्ट ईयर में, थ्री डेज अगर ठीक से पढ़ोगे तो तुम इजीली नाइन सी जी पी ला सकते हो, ओके। थ्री डेज, थ्री से फोर डेज एकदम मस्त अगर तुम पढ़ाई करोगे तो नाइन सी जी पी भी आ सकता है। अगर तुम एक दिन पढ़ोगे तो तुम पास हो जाओगे, इतना ऑलमोस्ट श्योर है कि अगर एक दिन ठीक से अगर पढ़ोगे तो पास हो जाओगे। ये मेरा खुद का ओपिनियन, फिर से बोल रहा हूँ, कोई और स्टूडेंट और स्टूडेंट मत बोलना कि मैंने, मैंने आप, आपका वीडियो देखकर एक दिन पढ़ाई किया और मेरा सापली लग गया, ऐसा मत करना। मेरा खुद का ओपिनियन है, ठीक है, मेरा खुद का ऐसा लग, ऐसा हुआ है। मैं खुद फर्स्ट ईयर में इतना ज़्यादा पढ़ाई नहीं किया था, मैक्सिमम टू से थ्री डेज मैंने पढ़ाई किया था, थोड़ा बहुत नंबर आ गया, बहुत हाई नहीं आया था।
सेकेंड ईयर से सेकेंड ईयर से दूसरा जो डिपार्टमेंट्स है, दूसरा डिपार्टमेंट का प्रेशर अलग है। थोड़ा बहुत आइडिया मैंने वीडियोस में दिया है, लेकिन मेरा खुद का डिपार्टमेंट में बोल रहा हूँ। सेकेंड ईयर में तुम्हें almost one to two weeks पहले से तुम पढ़ना होगा। बहुत लोग बोलते हैं कि एक दो दिन पढ़ने से हो जाएगा, नहीं होगा भाई। एक दो दिन अगर पढ़ोगे तो कुछ सब्जेक्ट्स हो सकता है, ठीक है, कुछ सब्जेक्ट्स हो सकता है एक दो दिन में, लेकिन हर सब्जेक्ट नहीं होगा। मैक्सिमम मैं बोल रहा हूँ कि वन टू टू वीक्स लगेगा कुछ कुछ सब्जेक्ट्स में। तो सेकेंड ईयर का जो करिकुलम वन से टू वीक लगता है, मेरा खुद का डिपार्टमेंट में ऐसा हुआ था। और अगर डिफ़िकल्टी कैसे बोलोगे तो तुम जेई मेंस लेवल का डिफ़िकल्टी तुम बोल सकते हो। कुछ कुछ जगह में थोड़ा ऊपर भी है, कुछ अच्छा लेवल का मैथमेटिक्स का नॉलेज भी लगता है कुछ कुछ जगह में। कैलकुलस बहुत अच्छे से आना चाहिए। तो और लर्निंग तो है ही, ठीक है। कुछ लोग बोलते हैं कि लर्निंग का कोई चीज़ नहीं है engineering में, ऑब्वियसली है, तुम्हें अंडरस्टैंड करने का भी चीज़ है, लर्न करने का भी चीज़ है। उसके बाद थर्ड ईयर में मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मेरा, मैंने बहुत स्ट्रगल किया है। थर्ड ईयर में बहुत पढ़ना पड़ता है। कुछ लोग बोले कि मेरा तो एक दिन में हो गया, तो, तो तुम हो सकते हो, तुम्हारा इंटेलिजेंस ज़्यादा है, हो सकता है। मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, थर्ड ईयर में ऑलमोस्ट थ्री से फोर वीक्स अगर पढ़ोगे उसके बाद तुम्हारा एट सी जी पी आएगा, ठीक है। थ्री से फोर वीक्स अच्छा लेवल का पढ़ना होगा। अगर तुम एक हफ्ते पहले बैठोगे तो एट सी जी पी लाना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, ओके। मैं खुद थोड़ा कम पढ़ा था, ऑलमोस्ट वन वीक पहले से बैठा था, मैं पास हो गया, लेकिन मार्क्स इतना हाई नहीं आया था, लेकिन पास हो गया था। और डिफ़िकल्टी का अगर बोलोगे तो डिफ़िकल्टी है, डिफ़िकल्टी तो है। और लेवल जेई मेंस तो ऊपर ही लगता है मुझे। मैथमेटिक्स भी बहुत अच्छे से आना चाहिए, लर्निंग कैपेबिलिटी भी अच्छा होना चाहिए। बहुत सारा वास्ट सिलेबस का थ्योरी है, डिफरेंसेस है, डिस्क्रिप्शन है, डायग्राम है, बहुत सारा चीज़ है। तो जो बोलते हैं कि एक दो दिन में हो जाएगा, तुम्हारा I Q बहुत हाई है, ठीक है। फोर्थ ईयर में करिकुलम बहुत हल्का हो जाता है, फोर्थ ईयर में बहुत ही हल्का हो जाता है, उसका ज़्यादा पढ़ना नहीं होता है। एक वीक अगर पढ़ोगे तो ठीक से तो ठीक ठाक नंबर आ, आ जाएगा। दूसरा जो डिपार्टमेंट है ये वेरी करता है, कुछ डिपार्टमेंट ऐसा है कि सब्जेक्ट का डिफिकल्टी है, कुछ डिपार्टमेंट है कि टीचर सब्जेक्ट सब्जेक्ट का डिफिकल्टी इतना ज़्यादा नहीं है लेकिन टीचर्स नंबर कम देता है, और कुछ डिपार्टमेंट में दोनों ही है। तो ऐसा तुम डिपार्टमेंट क्लासीफाई कर सकते हो। फॉर एग्जांपल जो सिविल engineering डिपार्टमेंट जादवपुर में, इसमें सब्जेक्ट भी डिफिकल्ट है और टीचर भी थोड़ा बहुत नंबर कम देता है, तो एकेडमिकली बहुत डिफिकल्ट माना जाता है सिविल engineering डिपार्टमेंट। एक और डिपार्टमेंट है इलेक्ट्रिकल engineering, इसमें भी तुम्हें बहुत पढ़ाई करना होगा, लेकिन लेजिट बहुत बहुत वास्ट सिलेबस है।
मैकेनिकल में क्या है कि मैकेनिकल में पढ़ाई करना होता है, लेकिन अगर थोड़ा बहुत अगर लिख दिए तो, तो मार्क्स मिल जाएगा। ओके तो प्रोडक्शन एक और डिपार्टमेंट है, जैसे कि वहाँ पर नंबर मिलना थोड़ा डिफ़िकल्ट स्टूडेंट्स को लगता है। कुछ डिपार्टमेंट ऐसा है कि नंबर बहुत बहुत हाई स्कोर करता है, जैसे कि प्रिंटिंग engineering में, उसमें एकेडमिक प्रेशर कम है, इतना हाई नहीं पढ़ना होता है, उसमें थियोरेटिकल चीज़ थोड़ा ज़्यादा है। ईटीसी इंस्ट्रूमेंटेशन ये दो डिपार्टमेंट में बोथ तुम्हारा analytical skill and learning capability दोनों लगेगा। और टीचर्स मार्क्स थोड़ा बहुत देता है, कुछ टीचर है कि नंबर थोड़ा कम देता है, लेकिन मिक्स्ड है पूरा। लेकिन तुम्हें लेजिट पढ़ना होगा, मतलब एक दो दिन अगर पढ़ोगे तो तुम बहुत बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में ईटीसी इंस्ट्रूमेंटेशन इन दोनों डिपार्टमेंट में अगर एक दो दिन अगर पढ़ोगे एग्जाम से पहले तो बहुत मुसीबत हो जाएगा। और दूसरा भी डिपार्टमेंट्स है, जैसे कि chemical engineering, food technology, construction engineering, ये सब डिपार्टमेंट में एवरेज अगर पढ़ाई करोगे तो हो जाएगा। इन सब डिपार्टमेंट में भी थोड़ा लर्निंग कैपेबिलिटी भी लगेगा और मैथमेटिक्स भी लगेगा। मोस्टली थ्योरेटिकल है प्रिंटिंग engineering और फूड टेक्नोलॉजी, न्यूमेरिकल्स थोड़ा कम है। तो और डिटेल्स मैंने वीडियो में दिया है, वहाँ से देख लेना। मैं एक अप्रॉक्सीमेटली बोल दिया कि engineering इतना भी आसान नहीं है। लोग बोलते हैं कि एक दो दिन में हो जाएगा, ये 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 बहुत बड़ा बहुत बड़ा मीथ है, ठीक है। एक दो दिन में हो सकता है, सिर्फ पास हो सकता है, एक दो दिन में नाइन पॉइंट नहीं होगा भाई। इतना हाई लेवल का अगर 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 टैलेंट है तो बहुत ही कम लोग का है ऐसा है। एनीवेज, तो डिफ़िकल्टी तो है भाई, ठीक है, डिफ़िकल्टी है इसलिए तो प्लेसमेंट अच्छा मिलता है ना। जहाँ पर डिफ़िकल्टी इतना ज़्यादा नहीं है, एक्स वाई जेड कुछ कॉलेजेस है जहाँ पर एकदम भी डिफ़िकल्ट नहीं है, प्लेसमेंट भी नहीं होता है, ठीक है। जहाँ पर ज़्यादा एकेडमिक प्रेशर है वहाँ पर ही प्लेसमेंट, रिसर्च, हाई स्टडी ज़्यादा अच्छा होता है। प्रेशर में स्टूडेंट्स का डेवलपमेंट ज़्यादा अच्छा होता है। इसका मतलब ऐसा नहीं कि इतना प्रेशर है कि दस बैकलॉग्स लग गया, ऐसा नहीं है। तो ओवरव्यू दे दिया मैंने, तो और कोई डाउट है तो नीचे कमेंट में लिखना। तब तक के लिए ओके बाय।